2024 चुनाव को लेकर NITISH KUMAR ने बड़ी बाजी खेली है और उस बाजी में तमाम जो मनुवादी नेता है वो बेनकाब हो रहे हैं। NITISH KUMAR ने ममता बनर्जी से लेकर कांग्रेस पर बड़ा हमला किया है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak। आखिर अपने तो अपने होते हैं। सोचिए, NITISH KUMAR ने दिन रात मेहनत करके पहले तो उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ा, आरजेडी के साथ सरकार बनाई, उसके बाद NITISH KUMAR ने दिन रात एक करके, सोचिए कहाँ कहाँ नहीं गए, किससे किससे नहीं मिन्नतें की। ममता बनर्जी के यहाँ गए, अरविंद kejriwal से मिले, यहाँ तक कि वो लगातार नवीन पटनायक के संपर्क में थे, जो अब जाके मिल चुके हैं बीजेपी के साथ, लगभग तय है कि उनका गठबंधन होगा। उसके बाद सोचिए वो बीआरएस के संपर्क में थे, जो चाहते थे कि इंडिया गठबंधन में आए, वो देवगौड़ा के संपर्क में थे ताकि इंडिया गठबंधन और मजबूत हो, लेकिन कांग्रेस को ये रास नहीं आया। कांग्रेस ने देवगौड़ा की एंट्री बैन कर दी, कांग्रेस ने बीआरएस की एंट्री बैन कर दी, कांग्रेस ममता बनर्जी को भी नहीं चाहती थी, अरविंद kejriwal को नहीं चाहती थी, लेकिन वही कांग्रेस अरविंद kejriwal और ममता बनर्जी मिलके एक बड़ी साजिश कर रहे हैं। आपको लगेगा कि ये साजिश क्या प्रधानमंत्री बनने से NITISH KUMAR को रोकने की साजिश है? ये साजिश क्या जेडीयू को तोड़ने की साजिश है? बिल्कुल नहीं। ये साजिश ओबीसी के खिलाफ है, ये देश के बहुजनों के खिलाफ है, ये साजिश 60% आबादी के खिलाफ है। और अगर सही मायने में कहें जो NITISH KUMAR ने बिहार में किया है, तो ये साजिश 95% देश के लोगों के खिलाफ है। NITISH KUMAR ने बिहार में जाति जनगणना के आंकड़े जारी कर दिए, उसके बाद क्या किया, 65% रिजर्वेशन कर दिया एससी एसटी ओबीसी का, शेड्यूल कास्ट का भी रिजर्वेशन बढ़ा, शेड्यूल ट्राइब का भी रिजर्वेशन बढ़ा, ओबीसी का भी रिजर्वेशन बढ़ा, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाला रिजर्वेशन भी कम नहीं हुआ। लेकिन सोचिए, सारे के सारे सवर्ण नेता, इंडिया गठबंधन के सवर्ण नेता, खासकर ममता बनर्जी, अरविंद kejriwal और कांग्रेस के सवर्ण नेता NITISH KUMAR के इस एजेंडे को आगे नहीं बढ़ाना चाहते हैं। ये तीनों लोग जाति जनगणना के खिलाफ है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये खुद NITISH KUMAR ने कहा है और इसकी पोल पुट्टी पूरी तरह से खुल चुकी है। तो सोचिए कि इंडिया गठबंधन में भी रहते हुए सवर्ण नेता जो होते हैं वो किस तरह से बहुजन समाज को लड़ाते हैं। उसके बाद सोचिए ममता बनर्जी ने दाव क्या चल दिया कि खड़गे होंगे प्रधानमंत्री। वो तो अच्छा हुआ खड़गे साहब सुलझे हुए आदमी, उन्होंने कहा गठबंधन उसी दिन बर्बाद हो जाता है जैसी कोई किसी एक पार्टी का प्रधानमंत्री का ऐलान हो जाए, गठबंधन खत्म।
ममता बनर्जी, अरविंद kejriwal ने तो साजिश बड़ी रची थी कांग्रेसियों के साथ मिलकर कि ये गठबंधन ही खत्म हो जाए। पहले तो कांग्रेस ने अखिलेश यादव को जिस तरह से मध्य प्रदेश के चुनाव में इग्नोर किया, मायावती जी सही कहती हैं कि इन लोगों को घुटने के बल चल के आना पड़ेगा और मुझे पीएम कैंडिडेट घोषित करना पड़ेगा, नहीं तो मैं नहीं जाऊंगी गठबंधन में। सोचिए, NITISH KUMAR की इतनी मेहनत का ये नतीजा मिला, अखिलेश यादव की इतनी मेहनत का ये नतीजा मिला। सोचिए इस देश के सवर्ण नेता किस हद तक जा सकते हैं। मैं आपको थोड़ा फ्लैशबैक में ले चलूंगा। इस देश में कांग्रेस का पाप गिना रहा हूं। 60 साल तक कांग्रेस ने राज किया। ये स-, ये ग्रीन हंट कौन चला रहा है, जो जंगल काटे जा रहे हैं, ये कौन चिदम्बरम की पॉलिसी है। यूएपीए, टाडा, इस देश के मुसलमानों को सबसे ज़्यादा जेल में सराने वाले आतंकवाद के खिलाफ के नाम पर कानून किसने बनाए? ये आज जो income tax ED Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, Priyanka Gandhi से पूछताछ करी और वाड्रा से, इससे पहले कांग्रेस के राज में ईडी का काम, सीबीआई का काम, इनकम टैक्स का काम क्या होता था? लालू यादव को जेल में डालो, मायावती जी की जांच कराओ, मुलायम सिंह की जांच कराओ, शिबू सोरेन को जे-, जान, जा, जांच के जेल में डालो, बाकी सब मनरेगा में मजदूरी करते थे। इस देश में कांग्रेस के 60 साल में यूपीए 1 को छोड़ दीजिए, जो सोनिया गांधी जो जिसको चला रही थी और जिसमें लालू यादव, रामविलास पासवान, मायावती जी, मुलायम सिंह यादव सब गठबंधन में थे, वही सब बढ़िया था। उसके बाद कुछ भी अच्छा नहीं हुआ। यूपीए 2 में 3 ब्राह्मण नेताओं ने, चिदम्बरम, प्रणब मुखर्जी और उसके बाद कपिल सिब्बल ने इस देश के बहुजनों के सारे अधिकार छीन लिए और उसी पॉलिसी पर बीजेपी आगे जा रही। तो सोचिए, जाति जनगणना के खिलाफ सिर्फ बीजेपी नहीं है, इस देश के तमाम सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां हैं, चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे अरविंद kejriwal हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे नवीन पटनायक हो। तो सवाल है कि बहुजन समाज को इन दलों को वोट क्यों देना चाहिए, और इसलिए NITISH KUMAR अपने तमाम रीजनल फोर्सेस से लड़ रहे हैं। और सोचिए, ये लोग भाई भाई को लड़ाते हैं। NITISH KUMAR का पर काटने के लिए, कद छोटा करने के लिए लोगों ने खड़गे का इस्तेमाल किया, लेकिन खड़गे साहब ने इस खेल को भांप लिया है। अब NITISH KUMAR की लगातार कोशिश है कि अरविंद kejriwal, ममता बनर्जी, कांग्रेस को छोड़कर अखिलेश यादव, मायावती जी, हेमंत सोरेन, डीएमके, इन सब के साथ एक लेकर मोर्चा बनाया जाए, लेकिन ये लोग लड़ाते कितना है सोचिए। तो अब बताइए कि बीजेपी की असली बी टीम कौन है, मायावती, ओवैसी या कांग्रेस या ममता बनर्जी या अरविंद kejriwal? मैं इसीलिए कह रहा हूं, इस देश में बहुजन समाज को बहुजन लीडरशिप वाली पार्टी ही चुननी चाहिए, नहीं तो आपका बड़ा नुकसान होगा। सोचिए, इंडिया गठबंधन का मेन एजेंडा ही जाति जनगणना था और कांग्रेस के नेताओं की बेईमानी देखिए, राहुल गांधी की, वो चुनाव में बोल रहे हैं जाति जनगणना, ओबीसी की संख्या नहीं है, लेकिन एजेंडा में उसको शामिल नहीं कर रहे हैं।
जो एजेंडा है जाति जनगणना का उसको शामिल नहीं करते। सोचिए ममता बनर्जी, मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूँ कि इस देश के तमाम किसी भी दल के जो सवर्ण नेता होते हैं वो अपने समाज के हितों की रक्षा करते हैं, करनी भी चाहिए। लेकिन बहुजन समाज के नेता जो S C S T O B C किसान कम्युनिटी के लोग होते हैं वो पार्टी के हित को अपने समाज के हित से ऊपर रखते हैं। होना तो ये चाहिए था कि देश का हित सबसे पहले, फिर समाज का हित, फिर पार्टी का हित। अरे जिस समाज से आप आए हैं वो समाज ही नहीं साथ रहेगा तो पार्टी में क्या आपकी वैल्यू रह जाएगी। तो सोचिए इस देश में बीजेपी की असली बी टीम जो है वो कांग्रेस है, ममता बनर्जी है, अरविंद kejriwal है, और ये लोग बहुजनों के भी खिलाफ हैं। और NITISH KUMAR को नीचे दिखाने के लिए, बायकॉट करने के लिए, सोचिए NITISH KUMAR ने भी स्ट्रेटजी बनाई है। लगभग देश के बीस पंद्रह से सोलह राज्यों में वो अपना कैंडिडेट भी देंगे। सोचिए साठ percent OBC, S C, S T, पचहत्तर परसेंट, पचासी परसेंट का संख्या है ये, और पंचानवे परसेंट तक मामला जाता है किसान जोड़कर। उसके बाद भी इस देश में तीन परसेंट वाले ब्राह्मण समाज के नेता और टोटल पंद्रह परसेंट वाले सवर्ण नेता, जिसमें अरविंद kejriwal, नवीन पटनायक, ममता बनर्जी और कांग्रेस जैसे पार्टियों के नेता आते हैं। सोचिए किस तरह से खड़गे साहब को कब अध्यक्ष बनाया गया, जब कांग्रेस बुरे वक्त में है। सीताराम केसरी को कब बनाया गया, जब कांग्रेस बुरे वक्त में थी। बाबू जगजीवन राम को कब बनाया गया, जब कांग्रेस भी बुरे वक्त में थी। लेकिन जब बाबू जगजीवन राम को प्रधानमंत्री बनना था तो मोरारजी देसाई को बनाया गया। जब इस देश में दलित पिछड़े को बनाना था तभी एक सवर्ण नेता चुना गया। तो ये है कांग्रेस की हकीकत। इस देश में सांप्रदायिकता की राजनीति हो, इसकी जननी कांग्रेस है, आरएसएस की मां कांग्रेस है। और ये बात NITISH KUMAR के बयानों से साफ होता है कि जाति जनगणना उन्होंने कराया, उसको वो राष्ट्रीय मुद्दा बनाना चाहते थे, उस पर चुनाव होता, बीजेपी फंसती। लेकिन आज भी NITISH KUMAR में वो कुव्वत है, वो जाति जनगणना को मुद्दा बना रहा है। इसीलिए तमाम मीडिया को लगा दिया गया है कि आरजेडी और जेडीयू को कैसे लड़ा दिया जाए। लेकिन लालू यादव सुलझे हुए मंझे हुए नेता, उनको पता है सोशल जस्टिस की लड़ाई लंबी चलेगी। और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि सोचिए, सवर्ण नेता किसी भी पार्टी में हो, किसी भी गठबंधन में हो, वो अपने समाज का हित सोचते हैं, जबकि जाति जनगणना से किसी का नुकसान नहीं है, बल्कि इस देश के नब्बे पंचानवे परसेंट लोगों को उनका संवैधानिक अधिकार देने में सहूलियत होगी। जाति जनगणना का विरोध राष्ट्र का विरोध है, राष्ट्रवाद का विरोध है। जाति जनगणना होगा जब इस देश के नब्बे पंचानवे परसेंट लोग सक्षम होंगे, उनको मौका मिलेगा, स्किल मिलेगा, तब जाकर ये देश डेवलप होगा। तो अब आप लोग सोचिए, बड़ी खबर है, न तो वैसी इस देश के बीजेपी के बी टीम है, न mayawati जी बी टीम है। असली बी टीम वो सवर्ण नेता और सवर्ण पॉलिटिकल पार्टी है जो किसी कीमत पर चाहती है कि या तो सत्ता हमारे हाथ में रहे या हम सिर्फ और सिर्फ हम इस देश में राज करें, हमारे हाथ में सत्ता रहे, हम इस देश पर राज करें। दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान कम्युनिटी के लोगों को कोई भी अधिकार वो नहीं देना चाहते हैं, या फिर वो चाहते हैं कि बीजेपी सत्ता में रहे। mamatabanerjee अकेले लड़ना चाहती हैं, वो लेफ्ट को भी साथ में नहीं लेंगी, कांग्रेस को भी साथ में नहीं लेंगी। अरविंद kejriwal दिल्ली पंजाब में अकेले लड़ना चाहते हैं, बाकी जगह उनको सीट चाहिए। तो सोचिए असली बीजेपी के अंदर की बी टीम कांग्रेस, अरविंद kejriwal और mamatabanerjee है। अगर एससी एसटी ओबीसी के लोगों ने अपने बहुजन दलों को Sapa, Baspa, RJD, JDU, JMM, DMK को वोट नहीं दिया तो बीजेपी को कोई नहीं रोकना चाहती। अगर कम से कम सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां तो बिल्कुल बीजेपी को नहीं रोकना चाहती है। NITISH KUMAR के बयान से खुलासा है। मैं अभी भी कह रहा हूं, अखिलेश यादव, mayawati जी, NITISH KUMAR, हेमंत सोरेन, स्टालिन, अगर ये लोग भी एक साथ आ जाएं तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, यूपी, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, इन सब जगह इन मनुवादी दलों का और सवर्ण समाज के पॉलिटिकल दलों की बत्ती गुल कर सकते हैं। बस ज़रूरत है बहुजन समाज के नेताओं को एकजुट होना। लेकिन सोचिए कि इस देश में ज्योति बसु लेफ्ट के सीएम थे, उन्होंने कहा था कि हम ओबीसी रिजर्वेशन नहीं देंगे बंगाल में। mamatabanerjee TMC से कहती है, ये भी कांग्रेस से निकली है, कह रही है हम नहीं जाति जनगणना कराएंगे। अरविंद kejriwal बाबा साहेब की तस्वीर लगाते हैं, कहते हैं हम जाति जनगणना नहीं कराएंगे। और कांग्रेस का दोहरा चरित्र देखिए, कहने के कुछ करने को कुछ, ये खुद NITISH KUMAR ने कहा है। सोचिए इस देश में एससी एसटी ओबीसी को वोट लेने के लिए क्या-क्या कहा जाता है और उनको किस तरह से उनके संवैधानिक अधिकारों के लिए बेवकूफ़ बनाया जाता है, ये समझना है ओबीसी को। जब तक ओबीसी के लोग जागरूक नहीं होंगे, एससी एसटी के लोग जागरूक नहीं होंगे, तब तक उनका संवैधानिक अधिकार खत्म होगा। और जब मैं एससी एसटी ओबीसी कहता हूं, इसका मतलब है कि आप किसी भी धर्म के हो सकते हैं, लेकिन आपका संवैधानिक अधिकार एससी एसटी ओबीसी के तौर पर संविधान में दर्ज। आप सिख हो सकते हैं तो भी ओबीसी एससी हो सकते हैं, आप आदिवासी हो सकते हैं तो भी शेड्यूल ट्राइब हो सकते हैं, आप मुस्लिम हो सकते हैं तो 90% मुस्लिम ओबीसी कम्युनिटी में है, एसटी है। इस देश में बुद्धिस्ट है तो भी एससी एसटी ओबीसी हो सकते हैं, हिंदू है तो बहुसंख्यक आबादी ओबीसी है, 90-95% ओबीसी एससी एसटी है। तो आपका जो संवैधानिक अधिकार है वो धर्म के नाम पर नहीं है, वो आपके अधिकार है एससी एसटी ओबीसी के तौर पे। इसलिए अपने संवैधानिक अधिकारों को बचाइए और सोचिए, आज भी जाट, गुर्जर, पटेल, मराठाओं को उनका संवैधानिक अधिकार नहीं, उनको रिजर्व कैटेगरी में नहीं डाला, डाला जा रहा है क्योंकि उनका एजुकेशनल बैकवर्डनेस है। तो इस देश के सवर्ण नेता किसी पार्टी में हो, किसी गठबंधन में हो, राष्ट्र हित से पहले उनका जाति का हित है, उनके समाज का हित है। बहुजन नेताओं के लिए सबसे आगे होता है राष्ट्रहित, उसके बाद वो पार्टी हित देखते हैं, समाज हित तो उनकी प्रायोरिटी पर ही नहीं है।
इसलिए बहुजन समाज पिछड़ा है। बहुजन समाज के नेताओं को बाबा साहब का फॉर्मूला अपनाना चाहिए था कि अगर हमारा हित और राष्ट्र का हित आएगा तो राष्ट्र का हित चुनेंगे, लेकिन जब हमारा हित और समाज का हित आएगा तो समाज का हित चुनेंगे। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।